सभी आंगनबाड़ी बहनों को मेरा नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आज के इस नए यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। आइए हम लोग आज के इस वीडियो में जानते हैं जो poshan tracker ऐप में लगातार अपडेट पे अपडेट आए हैं, जैसे कि 13.3 से लेकर 13.5 तक एक ही दिन में तीन नए अपडेट आ चुके थे। तो उसके बारे में हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि क्या-क्या poshan tracker ऐप में नया ऑप्शन को जोड़ा गया था और क्या-क्या जो अपडेट है वो यहाँ से हटा दिया गया है। जैसे कि आप सभी को मालूम ही होगा कि जो 13.3 का अपडेट आया हुआ था कि जितने भी लाभार्थी हैं उनका आप लोग बिना इंटरनेट के लाभार्थियों का नया रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो ये जो 13.5 का अपडेट आया है इसमें ये जो सिस्टम है उसको फिर से यहाँ पे हटा दिया गया है और भी बहुत सारे चेंजेस किए गए थे जिसको poshan tracker ऐप से फिर से हटा दिया गया है 13.5 के अपडेट में। आइए इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी समझाते हैं क्या-क्या ऑप्शन नए आए थे और क्या-क्या यहाँ पे चेंजिंग कर दिए गए हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग लाइक जरूर कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि मैं poshan tracker से रिलेटेड हमेशा नई नई वीडियोज़ लेके आते रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो।
तो यहाँ पे हम आ चुके हैं प्ले स्टोर में और प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पे आपको इसका वर्जन दिखा देते हैं। जैसे कि यहाँ पे ये जो वर्जन है वो 13.5 का न्यू वर्जन यहाँ पे आ चुका है और ये अपडेट है 27 अप्रैल को ही ये अपडेट आया था। तो अगर आप लोग 13.5 का जो न्यू वर्जन है उसको अपडेट नहीं किए हैं तो यहाँ पे प्ले स्टोर में आके 13.5 के जो न्यू वर्जन है उसको अपडेट कर लीजिएगा। हम यहाँ पे इसको अपडेट कर चुके हैं। अपडेट करने के बाद यहाँ से हम इसको सिंपली ओपन कर रहे हैं। ओपन आप लोग जैसे ही कीजिएगा तो आपको 13.3 से लेकर 13.4 तक आपको यहाँ पे बहुत सारे बदलाव किए गए थे। वो सभी बदलाव यहाँ से इस poshan tracker ऐप से हटा दिए गए हैं। चलिए जानते हैं वो कौन-कौन से बदलाव किए गए थे 13.3 में और 13.4 में। जैसे कि 13.3 में जो ऑप्शन ऐड हुआ था, जैसे कि जितने भी लाभार्थी आप लोग के poshan tracker ऐप में ऐड करना चाहते हैं तो आप लोग ऑफलाइन मोड में बिना इंटरनेट के यहाँ पे उनका रजिस्ट्रेशन कर सकते थे। यहाँ पे ऑप्शन भी दिखा रहा था वाईफाई जैसा, तो उसको यहाँ से फ़िलहाल के लिए 13.5 का जो ये न्यू अपडेट आया है उसमें ये ऑप्शन हटा दिए गए हैं। उसके बाद यहाँ पे जो आधार वेरीफाई वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे भी 13.4 में बदलाव किए गए थे तो उसको भी यहाँ से हटा दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं जो आइकन दिखा रहा था पहले 13.2 में, ठीक उसी प्रकार यहाँ पे 13.5 में भी ये ऑप्शन सभी दिखाई दे रहे हैं। जैसे कि 13.4 का जो अपडेट आया था उसमें ये सभी ऑप्शन को हटा दिया गया था, आप लोग देखे होंगे। तो फिर से इसको यहाँ पे जैसा है वैसा के वैसा यहाँ पे चेंज कर दिया गया है।
और उसके बाद यहाँ पे बेनिफिशरी वाली कैटेगरीज को ओपन करते हैं। जैसे किसी भी कैटेगरी में हम लोग ओपन करते होंगे तो यहाँ पे आपको एक नया ऑप्शन जोड़ा गया था, जैसे कि सर्च बार का जो ऑप्शन यहाँ पे दिखा रहा था, उस सर्च बार का ऑप्शन भी यहाँ से आपको देखने को नहीं मिलेगा, वो भी ऑप्शन यहाँ से हटा दिया गया है। तो इस प्रकार से कह सकते हैं कि जितने भी अपडेट आए थे तेरह पॉइंट थ्री से लेकर तेरह पॉइंट फोर तक, वो सभी ऑप्शन यहाँ से हटा दिए गए हैं। जैसे कि आप लोग तेरह पॉइंट थ्री में भी देख सकते हैं कि जो तेरह पॉइंट थ्री अपडेट करते ही आपका जो poshan tracker ऐप है वो क्रैश हो जाता था, तो कोई कारण होगा जिसके चलते यहाँ से फिर से सभी मॉड्यूल को जैसा का तैसा कर दिया गया है। और जैसे कि हम लोग बात कर लेते हैं जो होम विजिट शेड्यूल है उसमें अभी कोई चेंजेस नहीं की गई है। यहाँ पे जो लेट वाले ऑप्शन है वो अभी वैसा का वैसा ही है, इसमें कोई भी अभी सुधार नहीं किया गया है। तो बस आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। poshan tracker ऐप में और भी कहीं पे चेंजिंग नहीं किया गया है। जैसे कि आप लोग 13.2 में जिस प्रकार से काम कर रहे थे, ठीक उसी प्रकार यहाँ पे 13.5 का अपडेट आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग poshan tracker ऐप में काम कीजिए, कहीं पे भी आपको परेशानी आती है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम उसके बारे में वीडियो बनाने की कोशिश ज़रूर करेंगे। आज की ये वीडियो आप सभी को पसंद आई हो तो प्यारा सा कमेंट और लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही साथ इस वीडियो को और भी आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।